So hello friends welcome back to my channel Alpha Devesh और आज मैं आप लोगों के लिए नया वीडियो लेके आ गया हूँ, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। आज इस वीडियो में मैं क्या करने वाला हूँ, मैं अपनी गाड़ी का टोटली जितना मॉडिफिकेशन मैंने किया है आज तक, सब कुछ मैं लिस्ट डाउन करूँगा कि सारे मॉडिफिकेशन वाली चीज़ मैंने कहाँ से भी किया, कितने में किया, ये सब कुछ मैं बताने वाला हूँ। जैसे कि आप लोग जानते हो, मेरे गाड़ी को मैंने लिए हुए I think twenty twenty two में लिया था, अभी ट्वेंटी फोर चल रहा है मतलब दो साल, दो महीना हो चुका है। तो इस बीच में मैंने जितना भी कुछ भी लगाया, मैं सब कुछ आप लोगों को डिटेल बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि क्या वो चीज़ लगाना वर्थ it था या नहीं था, क्योंकि कुछ कुछ चीज़ ऐसे है जो मेरे को बाद में अफसोस हुआ कि ये चीज़ नहीं लगाना चाहिए था, थोड़ा ज़्यादा खर्चा कर दिया। तो वो भी चीज़ मैं आप लोगों को बताऊँगा कि क्या चीज़ सही रहता है और क्या चीज़ गलत रहता है। तो चलिए हम लोग पहले डिटेल में शुरू करेंगे कि कौन कौन सा पार्ट्स लगाया और सारे पार्ट्स मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। जो जो पार्ट्स मैं लगा के हटा भी दिया हूँ वो सब का मैं फ़ोटो डाल दूँगा ताकि आप लोग समझ सको कि मैं कौन सा पार्ट की बात कर रहा हूँ। और कुछ कुछ पार्ट ऐसे भी हैं जो मैंने लगाया था फिर से खोल के रख दिया, तो ऐसा भी कोई पार्ट्स है। और कुछ कुछ पार्ट्स ऐसे भी हैं जो मैंने दोबारा भी लगाया, मतलब एक बार खरीदने के बाद दोबारा लगाया, वो भी मैं बताऊंगा ऐसे कौन कौन से पार्ट्स हैं। तो चलिए देखते हैं।
शुरू करते हैं शुरू से ही। तो मैंने जब गाड़ी खरीदा था जिस दिन, उस डिलीवरी के दिन ही मैंने तीन चीज़ लगाया था शोरूम से ही। तो पहला जो चीज़ था वो है मेरा क्रैश गार्ड, रॉयल इनफील्ड का क्रैश गार्ड लगाया था, उससे मैं मोटो डॉट नहीं लगाया था, रॉयल इनफील्ड का क्रैश गार्ड लगाया था। एंड दूसरा था मेरा ये सम्प गार्ड, जैसे कि आप लोग देख सकते हो ये भी बहुत ज़रूरी चीज़ है। एंड तीसरा जो मैंने लगाया था ये Bar end mirrors, Royal Enfield के ओरिजिनल Bar End mirrors मैंने लगाया था। तो इसका मैं कॉस्टिंग बता देता हूँ, रॉयल इनफील्ड का Bar End mirrors का कॉस्टिंग उस वक्त छः हज़ार पड़ा था। एंड क्रैश गार्ड का कॉस्टिंग अराउंड तीन हज़ार पड़ा था। और सम्प गार्ड का कॉस्टिंग जो है, जो आप देख सकते हो ये, इसका कॉस्टिंग पच्चीस सौ पड़ा था। तो ये तीनों चीज़ मैंने डिलीवरी के दिन ही लगा लिया था। उसके बाद मैंने अपनी जीटी में जो सेंटर स्टैंड है, Center Main Stand है, वो लगवाया था, वो अपना इंटरसेप्टर का ही है, जीटी में डायरेक्ट फिट हो जाता है, तो ये भी मैंने लगा लिया। तो इसका कॉस्टिंग अराउंड ग्यारह सौ पड़ा था। आते हैं मेरी गाड़ी का सबसे पहला बड़ा खर्चा पे। तो सबसे पहले जो मैंने चीज़ लगाया था वो था एग्जॉस्ट, क्योंकि मेरे को पहले से पता था जीटी खरीदते साथ ही एग्जॉस्ट लगाना है, तो एग्जॉस्ट मैंने लगाया था गुरसेवक का शॉर्ट कोन एग्जॉस्ट। इसका कॉस्टिंग अराउंड उन्नीस हज़ार पाँच सौ पड़ा था। और ये मैंने गुरसेवक का ऑफिशियल Instagram पेज से मैंने मंगाया था, बात करके व्हाट्सएप के थ्रू। एंड फ्रेंड उसके बाद मैंने यहाँ पे एक फ़ोन होल्डर लगाया था बोबो का, जो कि अराउंड ग्यारह सौ का पड़ा था मेरे को। एंड वो अब मुझे काम नहीं पड़ता है बोल के नहीं लगाता हूँ, बट जो जब जरूरत पड़ता है तब मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। वो बहुत अच्छा था, कम प्राइस में बहुत बेस्ट है, मेरे को बहुत ड्यूरेबल लगा था। अभी मैं हटा दिया हूँ, बट मैं उसका फ़ोटो डाल दूँगा। एंड फ्रेंड्स उसके बाद मैंने फ्लैशेस का हज़ार लगाया था, जो कि सीट के नीचे लगा हुआ है, मैं जला के दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये उस वक्त मेरे को सोलह सौ में मिला था, तो अच्छा लग रहा है देखने में, अच्छा लग रहा है। अराउंड साठ पैटर्न है, तीन साल का वारंटी है, कोई वायर कट नहीं होता है, कोई एक्स्ट्रा स्विच नहीं लगता है, ये सब फ़ायदा था बोल के मैंने ये लगा लिया।
उसके बाद मैंने ये जो इंडिकेटर वाले बल्ब्स हैं, ये सारे हेलोजन थे पहले तो इसको मैंने एलईडी करवाया तो इसका अराउंड छः सौ रुपया लगा था मुझे। एंड फ्रेंड इसके बाद जो मेरा बड़ा मॉडिफिकेशन था, वो मेरा रियर टायर था। तो उसमें मेरा, मैं जब गाड़ी लिया था तो उस समय स्पोक व्हील था एलॉय वगैरह नहीं था। तो मैंने रियर में पिरेली का जो 150 सेक्शन टायर आता है ना Pirelli Scorpion Trail 2 वो मैंने लगाया था, उसमें उन्नीस हज़ार रुपये लगा था। अभी तो वो टायर नहीं लगा हुआ है, वो टायर का मैं फ़ोटो डाल दूँगा कि उस वक्त मेरा बाइक कैसा दिखता था। अभी यहाँ स्क्रीन में आप लोग देख सकते होगा कि कैसा दिखता था। तो वो मुझे उन्नीस हज़ार में पड़ा था और वो मैंने एसोसिएट चौधरी से लिया था क्योंकि उसका, उनके पास बहुत ही बढ़िया टायर आता है। फिर जो मेरा अगला मॉडिफिकेशन था वो था मेरा एयर filter मैंने बदला। तो जो मैं स्टॉक एयर filter हटा के मैंने बीएमसी का एयर filter डाला था जो कि अराउंड मुझे छः हज़ार का पड़ा था। एंड एयर filter के साथ साथ मैंने एयर filter का जो कवर होता है स्टेज टू वाला एंगेज का, वो मैंने खरीदा था, उसका भी अराउंड नौ सौ रुपये पड़ा था। एंड जब मैंने पिरेली का रियर टायर लगाया था तो मैंने सोचा था कि फ्रंट में भी पिरेली का ही टायर लगाऊँगा तो फ्रंट में मैंने पिरेली का एक Phantom Sportscomp जो आता था बी एस फोर के टाइम में, वो मैंने लगाया था। वो थोड़ा सा पुराना था बट वो मुझे अच्छा डील मिल गया था, उसमें छः हज़ार छः हज़ार रुपये में मैंने लिया था। पुराना बनने सेंस मतलब थोड़ा उसका मैन्युफैक्चरिंग पुराना था बट टायर कोई अनयूज़ था तो मुझे छः हज़ार लगा था, वो मैं लगाया था। अभी वो टायर नहीं लगा वो वो टायर मैंने हटा दिया। तो उसका भी मैं इमेज डाल दूँगा, बता देखने में कैसा लगेगा। दोनों पिरेली जब थे तो कैसा लगता था और पूरा मेरा स्पोक व्हील था तो वो वाला लुक मैं अभी ज़रूर शेयर करूँगा यहाँ पे आप लोग देखना। उसमें गाड़ी बहुत तगड़ी लगती थी, बहुत मुश्किल लगती थी। अब थोड़ा सा हल्का सा पीछे से तो छोटा हो गया क्योंकि सेवनटीन इंच का व्हील लग गया। इसके बाद मैंने क्या किया एन का जो स्पार्क प्लग है after market spark plug Iridium वाला स्पार्क प्लग वो मैंने लगाया था, उसका अराउंड सोलह सौ रुपये लगा था। मैंने सिर्फ स्पार्क प्लग लगाया था, उसका किट नहीं लगाया था, बोल के कैप वगैरह जो है वो स्टॉक है, बस स्पार्क प्लग ही एन जी के का था। एंड फ्रेंड्स उस बीच ही मेरा गाड़ी का एक बार एक्सीडेंट हो गया था, छोटा सा एक्सीडेंट, बट उस छोटा सा एक्सीडेंट में भी मेरा जो बार एंड मिरर्स था, जो ओरिजिनल बार एंड मिरर्स, वो टूट गया था। क्रैश गार्ड भी मुड़ गया था, तो मुझे क्रैश गार्ड रॉयल एनफील्ड का हटा करके Moto Torque लगाना पड़ा था। तो Moto Torque का जो क्रैश गार्ड है वो अराउंड चार हज़ार का मुझे पड़ा था। एंड इसके बाद मैंने क्या किया, जो अपना मेरा जो मिरर्स थे बार एंड मिरर्स, मैं नहीं चाहता था कि नया खरीदूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता नहीं कि ये साढ़े छः हज़ार रुपये के वर्थ it है। तो मैंने इसका कॉपी वाला ख़रीदा जो मुझे एक हज़ार रुपये में पेयर मिला। एंड सही में बता रहा हूँ, आप देख के कभी भी फ़र्क नहीं कर पाओगे कि कौन सा कॉपी है कौन सा ओरिजिनल है। एंड परफॉर्मेंस दोनों से मैंने देखा है, व्यू बहुत सही आता है। बस हाँ थोड़ा सा मतलब हो सकता है कि बिल्ड क्वालिटी में फ़र्क हुआ, बट अभी तक तो मुझे ऐसा लगा नहीं, बट सही चल रहा है, बहुत टाइम हो गया, एक साल हो गया यूज़ करते हुए। एंड फिर एक पॉइंट ऐसा भी आया था कि गाड़ी वॉबल करने लग गई थी। वॉबल का सॉल्यूशंस बहुत सारा था, बट मेरे केस में सॉल्यूशंस अपना जो कॉन्सेट है रॉयल एनफील्ड जीटी का जो स्टॉक कॉन्सेट है वो हटा करके मैंने NTN कॉरपोरेशन का कॉन्सेट लगवाया था बैंगलोर में। वो मुझे अराउंड दो हज़ार का पड़ा था। एंड वो वर्थ it था, वो लगाने के बाद गाड़ी पूरी स्टेबल हो गई थी, मतलब वॉबल तो बंद हो गई थी। फिर लेटर ऑन जा करके मुझे वॉबल का इशू फिर से होने लग गया, बट इस बार फ्रंट से वॉबल नहीं हो रहा था, रियर से मेरे को ऐसा लगा था टेल जो है मेरा वो वॉबल करती है अराउंड 120 130 के बाद। तो मैंने बनवाने की बहुत कोशिश की बट बन नहीं रहा था। स्पोक रिम था, मुझे लगा कि हो सकता है एलॉय लगाने से ठीक हो जाए, बट एलॉय लगाने से ठीक हो चुका है। एंड तो मैंने एलॉय लगाया तो जो रियर मेरा एलॉय है मीटियोर का सेवेंटीन इंच वाला, ये अराउंड साढ़े सात हज़ार का पड़ा था। एंड फ्रंट में जो ये मैंने ये जीटी का स्टॉक एग्जॉस्ट मतलब सॉरी स्टॉक एलॉय है वही लगाया हूँ मैं। इसका भी अराउंड साढ़े सात हज़ार पड़ा था मतलब टोटल दोनों अलॉय मिला के पंद्रह हज़ार हो गया था। एंड आगे का जो टायर था वो मैं Vredestein का लगाया। तो ये वाला जो है मुझे साढ़े चार हज़ार का पड़ा था ये टायर, ये वाली जो टायर है। एंड ये जो Vredestein का वन फिफ्टी सेक्शन टायर है सेवनटीन इंच में, ये मुझे अराउंड आठ हज़ार पड़ा था। तो ये मैंने ये सोच के भी लगाया कि आगे पीछे सेम ब्रांड का टायर लगाने से सेम पैटर्न था दोनों में, सेम टायर ही है। एंड मैंने ये स्टॉक हेडलाइट हटा करके माइनस वाला हेडलाइट भी लगाया तो ये अराउंड मुझे पच्चीस सौ का पड़ा था। एंड फिर मैंने अपनी गाड़ी का कस्टम टेल बनवाया था। इसका बनवाने का टोटल कॉस्ट तो मुझे छः हज़ार आया था। छः हज़ार में जो इंक्लूड करते हैं वो सब ये इंक्लूड करते हैं कि ये अपना लाइट है, ये था छः हज़ार में। अपना ये क्लैम्प्स था, इंडिकेटर वाले क्लैम्प्स हो गए, नीचे एक प्लेट भी है मेटल प्लेट, बिकॉज यहाँ से जो अपना मडगार्ड था वो मैंने हटवा दिया। एंड ये जो अपना नंबर प्लेट होल्डर है ये वाला, ये चीज़ भी मैंने बनवाया था। ये सब कुछ जोड़ के मुझे छः हज़ार का कॉस्टिंग पड़ा था। तो और उसके बाद मैंने अलग से भी पाँच सौ पाँच सौ रुपये लगा करके ये वाले जो Bullet Indicators है मैंने अमेज़ोन से खरीदा था, तो इसके अलग से पाँच सौ लगे थे। टोटल साढ़े छः हज़ार रुपये का ये टेल टाइडी बना था, जो कि देखने में आप लोगों को बताना कैसा लग रहा है। वैसे एक और लास्ट फाइनल चीज़ जो मैंने लगाया था वो था अपना टायर अगर, जो कि अराउंड मुझे बारह सौ लगा था, बट मैं टायर अगर तो अभी यूज़ नहीं करता हूँ, वेट कर रहा हूँ कि कब बारिश का मौसम आएगा तो टायर अगर लगाऊंगा। तो फ्रेंड्स मैंने सारा का सारा मॉडिफिकेशन जो भी अपनी गाड़ी में किया है सब कुछ मैं लिस्ट डाउन कर दिया हूँ विद प्राइस। तो अभी मैं यहाँ पर एक सारा जो मॉडिफिकेशन वाला पार्ट्स है विद प्राइस फिर से मैं डाल दूंगा ताकि आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन ना हो। एंड दूसरा कि जितना भी पार्ट्स मैंने लगाया है, जहाँ से भी लगाया है, सबका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा ताकि आप लोगों को भी अगर खरीदना हो तो आप लोग भी खरीद सकते हो। सो फ्रेंड्स ये सारा जो मॉडिफिकेशन आप लोग देख सकते हो, ये सारा मॉडिफिकेशन जोड़ के अराउंड एक लाख तेरह हज़ार छः सौ रुपया बना। जैसे कि आप लोग मेरी गाड़ी देख सकते हो, उतना भी ज़्यादा हैवीली मॉडल नहीं है, बट फिर भी नाना करते करते भी एक लाख का सामान इसमें लग चुका है। गाड़ी तो मैंने करा करीब चार लाख में खरीदा था, एक लाख से भी ऊपर, मतलब सवा लाख समझो, सवा लाख का मॉडिफिकेशन हो चुका है और अभी भी नहीं पता और भी मॉडिफिकेशन होते रहेगा। तो यही था मेरा वीडियो, मैं बताना चाहता था कि आप लोगों को मेरी गाड़ी में क्या क्या लगा है, कहाँ कहाँ लगा है, कितने पैसे लगे हैं। एंड अगर इस वीडियो देख कर आपको अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.
Pray that you'll be dead to me.